दोस्तो आज मैं ले चलूँगा आपको टॉरंटो शहर के उन पॉपुलर टेस्टिनेशन्स पे जहां पे टूरिस्ट सरफ विजिट करने आते हैं और हम देखने चलेंगे ग्रैफिटी एले जहां लोग स्प्रे पेंट का यूज़ करके दिवारों पे पेंटिंग्स बनाते हैं वहां लोगों से बाते करेंगे कप शप लगाएंगे और इसी बहाने पूछ लेंगे थोड़े सवाल जवाब फिद ले चलूँगा मैं आपको टॉरंटो का फेमस साइन दिखाने जो है लोकेटेड नेथिन फिलिप स्क्वेर में हाँ जी and at the last but not the least for sure डंडा स्क्वेर जहां पे दिन हो या रात पुल चहल पहल रहती है टॉरंटो नौर्थ अमेरिका का चौथा सबसे बड़ा शैर भाई 60% लोग यहां पे इमिग्रेंट्स हैं इमिग्रेंट्स मतलब के दूसरी जगह से आके सैटल हुए लोग जिन में इंडियन्स और उन में पंजाबी लोग सबसे ज़ादा है इसलिए पंजाबी लेंगविज यहां पे दूसरी सरकारी लेंगविज का किताब हासिल करती है जहां पे दुनिया की सबसे उची अमारत जिसका नाम सीन टावर जिसने 32 साल तक यह दुनिया सबसे उची अमारत का किताब अपने पास रखा बट 2007 अज हम आये हैं से लोग आते हैं यहां पे लोग फेंटिंग करते हैं इस लीगः ऋवे हें लीगर विस जहां पर यह वाल पे ऐची जो पेंटिंग गला अधर्योश को टरांटẫटेश हैं यह वे मैं लीगवाइब एक्सक्राइब पूरा कर सकते हैं तो पूरा कर सकते हैं आथ हमा सकते हैं और रही बात परमिशन की यस तो जो बिल्डिंग के ओनर्स उसे आपको परमिशन लेनी परेंगी इस फ्री आफ-फ-kos and घूमने का भी कोई चार्ज नहीं है यह बिल्कुल दाउन ताउन के बिल्कुल नजीक है बिल्ड़ कि दिल्डा और समस्टनी मaciो कि आज में बनी इस लए इनग विक आझ ख्थीन ख्यान मैं रचियरोग ब्लाग तून्ट गुवर्व जासा किया घरले विए और इंट साय रागा स्थर्ट जारे टूर्ट एड़ ऑल में व्यान विए टोरius ? so what do you think living here in Toronto is expensive even even visiting also yes even the place over here the areas also matter yeah right so you you guys are living in downtown area mississauga you guys are also from mississauga yeah and it's expensive over there too right yes so you guys want to for the let's say rest of the life want to live here in Toronto specifically or you want to thinking of settling somewhere else like any other place in any any thoughts about that I'm in Vancouver right now and we can have the same problem with everything so expensive especially food so and the properties yeah the properties are insane so I'm thinking I'll probably move back to Vancouver Island later on but I believe the it's right now not a good time again to settle back home because the things are changing right yeah so what I want to do is I want to like learn as much information as I can in Canada and then everything I learned here I can apply back home perfect back and let me tell you all about that the Graffiti Alley is so popular that there are songs and movies shooting of songs and movies in the coming days क próxim GPU है कर दल लुटूंटी Cookie है ऑख में सुस्थ mmm so we are just doing a YouTube interview just Your shave about The Graffiti Ela like on how you come to know about this place? Even you're not being from Toronto, you have told No I'm not from Toronto Where are you from? Switzerland Swyz-erland is a great place to visit है जब यह फिर रहनु को रोड़ेक जुम्हलों के जए लघार निए आडद लूट मे ला डिको जुब हम लूपन आप इस जो अगा फनार मार्नमा पुला बेसितना जब बलाप मैं लुट यह इनले हैं इनका एक hidden meaning होता है, and in the graffiti itself, उनका जो maker का sign है, वो भी यह तो अंदर ही शुफा होता है, यह फिर बिल्कुल bottom में ऐसे लिखा होता है, you can find it over there, and the meaning of the graffiti, you can find it on the internet also, तो अभी हो चुकि यह बहुत थंड, and ले चलते हैं हम आपको किसी coffee shop, coffee shop चलते हैं, coffee shops पीते हैं, and let's go, बाचित करते हैं वापो, जी दोस्तो, ग्रैफिटी एले से हाथ चुके है, हम नेथन फिल स्कूर, यहां से यहां का रस्ता सा हमारा इन कार 10 minutes, and walking distance है 20 minutes, अगर तेज चलेंगे तो 15 minutes भी लगेंगे, so this is the main Toronto sign over here, यहां पे लोग आके ice skating करते हैं, and यह मशूर यहां पे एक spot है, जहां पे लोग आके ice skating का मज़ा लेते हैं, and गर्मियों में यह सारा एक cool area हो जाता है, जहां पे लोग side में बैट के चल करते हैं, अगर आपको यह वीडियो भी तक पसंदा रही हो, तो please press the subscribe button, and the bell icon. जी भाई साब, अब ही हम आगे हैं, Dandas Square, and Dandas Square के बिल्कुल नजदीक ही पड़ता है, दुनिया का सबसे बड़ा underground shopping complex, जो 30 km का radius cover करता है, and हाँ जी, भाई साब, ये 70 buildings को अपने साथ connect करके रखता है, जी हम. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे हो, तो please press the like button, and और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए, press the subscribe button, and the bell notification, share, and comment. Thank you, दोस्तो, मिलते हैं नेक्स व्लोग में.